जय हिंद साथियों, मेरा नाम है देवेश पाल, स्वागत है आपका Study With Devesh में। इम्पोर्टेंट एग्रीकल्चर Reaserch Institute, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, जो कि भारत के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। इन सभी को हम एक लॉजिकल trick के साथ देखेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, देखिए पहले हम इसका थोड़ा इंट्रोडक्शन जान लेते हैं। Indian Council of Agriculture Research, देखिए कृषि से संबंधित वैज्ञानिक प्रयोग करके ताकि हाई टेक्निक का प्रयोग किया जा सके, हाई यील्डिंग वैरायटी का प्रयोग करके ताकि हम कम संसाधन का उपयोग करके एक उच्चतम उपज ले सके, हाई प्रोडक्शन कर सके एक वैज्ञानिक तरीके से, साइंटिफिक द्वारा। तो इसलिए इसकी स्थापना की गई थी, वहाँ पर अनुसंधान करके, रिसर्च करके एक हाई प्रोडक्शन को प्राप्त कर सकें। देखिए कृषि मंत्रालय की देखरेख में कार्य करता है। और जो इसकी स्थापना हुई थी, देखिए कई बार एग्ज़ाम में पूछा जा चुका है, जो इसकी स्थापना हुई थी वो 16 जुलाई सन उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी। जो उसके अध्यक्ष होते हैं वो कृषि मंत्री होते हैं और जो उसका वर्तमान मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है और जो उसके वर्तमान डायरेक्टर जनरल हैं वो त्रिलोचन महापात्रा हैं। देखिए चेंज होते रहते हैं, पर जो इसका अध्यक्ष है वो कृषि मंत्री रहता है, वो उसकी देखरेख में कार्य करता है। आगे देखते हैं, जो देखिए एक बात और जाननी बहुत ज़रूरी है, जो इसका पूर्व नाम था वो Imperial Institute of Agriculture Research था। प्रारंभ में इसे पूसा बिहार में स्थापित किया गया। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे प्रारंभ में पूसा बिहार में स्थापित किया गया था सन 1911 में। उसके बाद 1936 में इसे दिल्ली हस्तांतरित किया गया। और जो इसके चार मुख्यालय हैं वो मुंबई, बेंगलोर, कोलकाता और जो इसके सबसे मुख्य मेन ब्रांच है वो न्यू दिल्ली है। इसे याद रखने की ज़रूरत है। देखिए अब हम प्रश्नों के साथ देखते हैं और एक लॉजिकल trick के साथ हम हम इसको याद करेंगे। देखिए पहला है राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल हरियाणा में। देखिए जब हम स्टूडेंट होते हैं, हम वर्तमान में मैं भी एक स्टूडेंट ही हूँ, कई बार ऐसा होता है बेरोज़गारी का दर्द हम झेल रहे होते हैं, तो घर वाले का प्रेशर भी रहता है कि कर ले कुछ कर ले। अभी आपने अरविंद केजरीवाल की एक मीमीज़ भी सुनी होगी, करना करना, तो घर वाले कह रहे हैं कुछ कर ले, तो हम कह रहे हैं डेयरी खोल लें, तो घर वाले कह रहे हैं करना, हाँ डेयरी करना, डेयरी करना, डेयरी करनाल। तो डेयरी का ही काम कर ले, डेयरी करनाल हरियाणा में स्थित है और हरियाणा जाना भी जाता है दूध उत्पादन के लिए अपने। तो इसका आंसर होगा करनाल हरियाणा, डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल हरियाणा। देखिए हमें सिर्फ एक माइंड में एक लॉजिक सेट करना जिससे हम क्वेश्चन को आसानी से पकड़ सकें। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
भारतीय पशु पक्षी चिकित्सा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? देखिए ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पशु पक्षी चिकित्सा अनुसंधान संस्थान इज्जत नगर बरेली में। देखिए हमें सभी पशु पक्षियों की इज्जत करनी चाहिए क्योंकि वो भी हमारी तरह एक जीव ही होते हैं। तो इसको हम इस तरह से याद कर सकते हैं, हमें सभी पशु पक्षी की इज्जत करनी चाहिए इज्जत नगर बरेली में। अगला प्रश्न देखते हैं। केंद्रीय द्वीप कृषि अनुसंधान संस्थान पोर्ट ब्लेयर अंडमान निकोबार। देखिए जो अंडमान निकोबार है वो खुद एक द्वीप है और अंडमान में, अंडमान निकोबार में कुल मिलाकर पाँच सौ बहत्तर द्वीप हैं। तो भारत में ये सर्वाधिक द्वीप हैं। तो हम तो फिर द्वीप के ऊपर कृषि कहाँ पर होगी? जाहिर सी बात है वहीं पर होगी जहाँ पर अधिक द्वीप हैं। तो इस इस ये लॉजिक हम लगा सकते हैं। तो केंद्रीय द्वीप कृषि अनुसंधान संस्थान पोर्ट ब्लेयर अंडमान निकोबार में है। अगला प्रश्न देखते हैं। केंद्रीय संस्थान खारा जल जल कृषि संस्थान कहाँ पर है? देखिए ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है। केंद्रीय संस्थान खारा जल जल कृषि संस्थान चेन्नई में है। देखिए वर्तमान में जो मछली का सबसे बड़ा उत्पादन उत्पादन राज्य है वो है तमिलनाडु। तो यहाँ से हम लॉजिक लगा सकते हैं कि मछली सबसे अधिक खारे जल में मिलेंगी। तो तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई, चेन्नई में खारे जल कृषि संस्थान है चेन्नई में। अगला प्रश्न देखते हैं। केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान। देखिए भैंस अनुसंधान हिसार हरियाणा में है। वैसे तो घोड़े हिनहिनाते हैं मगर हम इस इससे भी लॉजिक लगा सकते हैं कि भैंस भी हिनहिनाती है, तो हिसार हरियाणा। और वैसे भी जो हरियाणा है वो दूध के उत्पादन के लिए जाना जाता है अधिकतर। तो केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान हिसार हरियाणा। अगला प्रश्न देखते हैं। केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? देखिए मखदुम मथुरा में। अगला प्रश्न देखते हैं। केंद्रीय कृषि इंजीनियरिंग संस्थान भोपाल मध्य प्रदेश। देखिए इसमें हम थोड़ा लॉजिक लगा सकते हैं। कृषि इंजीनियरिंग संस्थान भोपाल मध्य प्रदेश, जो मध्य प्रदेश है वो भारत में अधिक वन के लिए जाना जाता है। क्षेत्रफल के आधार पर सबसे ज़्यादा अधिक वन मध्य प्रदेश में ही पाए जाते हैं और मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। तो यहाँ पर कृषि देखी गई, इंजीनियरिंग तरीके से खेती करने की कोशिश की गई वनों में, परंतु हो नहीं पाई या होती भी हैं पर इस तरीके से नहीं हो पाई। तो कह सकते हैं हम केंद्रीय कृषि इंजीनियरिंग संस्थान भोपाल मध्य प्रदेश में है। अगला प्रश्न देखते हैं। केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान। देखिए जो शुष्क का मतलब होता है सूखा, ड्राई।
ड्राई। तो देखिए जो बागवानी है वो बागवानी अपने साग सब्जी और फल के लिए जानी जाती है। तो हम इससे कह सकते हैं कि जो साग सब्जी वो बीकानेरी, बीकानेर हरियाणा, बीकानेरी। तो केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान बीकानेर हरियाणा में है। तो इसका आंसर होगा बीकानेर हरियाणा। अगला प्रश्न देखते हैं। केंद्रीय कपास अनुसंधान संस्थान। देखिए महाराष्ट्र कपास के लिए जाना जाता है, कपास का सर्वाधिक उत्पादक राज्य भी शायद महाराष्ट्र है और गुजरात भी है। तो देखिए कपास अनुसंधान, इससे हम थोड़ा लॉजिक लगा लॉजिक लगाकर पहुँच सकते हैं। केंद्रीय कपास अनुसंधान नागपुर महाराष्ट्र में है। अगला प्रश्न देखते हैं। केंद्रीय मत्स्य की प्रौद्योगिकी संस्थान। देखिए मत्स्य प्रौद्योगिकी, अगर हमें टेक्नोलॉजी पर रिसर्च करके मत्स्य का पालन करना हो तो उसके लिए हमें कोचिंग लेनी पड़ेगी। तो कोचिंग कोची केरल में है। तो इसका आंसर होगा कोची केरल। अगला प्रश्न देखते हैं। केंद्रीय उपोष्ण कटिबंधीय बागवानी संस्थान। देखिए इसका प्राचीन नाम आम अनुसंधान संस्थान था। तो आम के लिए एक अच्छी उपोष्ण कटिबंधीय तापमान चाहिए। तो देखिए उत्तर प्रदेश में अधिक मात्रा में कटिबंधीय तापमान मिलता है। तो ये केंद्रीय उपोष्ण कटिबंधीय बागवानी संस्थान लखनऊ उत्तर प्रदेश में है। अगला प्रश्न देखते हैं। केंद्रीय शीतोष्ण बागवानी संस्थान। देखिए शीतोष्ण, शीतोष्ण मतलब कि ठंडा, और शीतोष्ण जो जम्मू कश्मीर है, जम्मू कश्मीर जो कश्मीर वाला पार्ट है वो अपनी बर्फ़ के लिए जाना जाता है। शीतोष्ण बागवानी संस्थान। और श्रीनगर जो अपने सेब के उत्पादन उत्पादन के लिए जाना जाता है। और जो बागवानी वो होता ही है फल फूल सब्जी के लिए, साग सब्जी और फल के लिए। तो शीतोष्ण बागवानी संस्थान श्रीनगर जम्मू कश्मीर। थोड़ा सा हम लॉजिक लगाकर पहुँच सकते हैं अपने आंसर पर। शीतोष्ण जो ठंडा इलाका हो, बागवानी कश्मीर सेब के उत्पादन के लिए जाना ही जाता है और केसर के उत्पादन के लिए। तो केंद्रीय शीतोष्ण बागवानी संस्थान श्रीनगर जम्मू कश्मीर में। अगला प्रश्न देखते हैं। केंद्रीय फसलों उत्तर अभियांत्रिकी और प्रौद्योगिकी संस्थान, central institute on post harvesting engineer and technology. देखिए लुधियाना पंजाब में। देखिए हम सभी जानते हैं जब उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी, तो हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी तो उस समय जो उससे सर्वाधिक लाभ जो पहुँचा था वो पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश को फ़ायदा हुआ था, क्योंकि यहाँ पर हाई टेक्निक हाई टेक्निक का प्रयोग किया गया। तो अभियांत्रिकी जो टेक्नोलॉजी और प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल करके पंजाब और हरियाणा अधिक उपज ले पाए थे। तो इसका आंसर हम वहाँ से ले सकते हैं कि लुधियाना पंजाब, फसलों उत्तर अभियांत्रिकी प्रौद्योगिकी संस्थान लुधियाना पंजाब। अगला प्रश्न देखते हैं।
केंद्रीय तटीय कृषि अनुसंधान संस्थान। देखिए तटीय, तट को अगर हम इंग्लिश में देखें तो बीच बोलते हैं, तो गोवा जाने जाता है अपने बीच के लिए, सभी का एक सपना होता है बीच पर जाना, तो वहाँ से हम लगा सकते हैं तटीय कृषि अनुसंधान संस्थान गोवा। अगला प्रश्न देखते हैं, केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान। देखिए तंबाकू अनुसंधान संस्थान, देखिए जो राज मिस्त्री होते हैं वो ज़्यादातर आपने देखे होंगे तंबाकू का प्रयोग करते हुए, तो आप वहाँ से इसमें लॉजिक लगा सकते हो, तंबाकू अनुसंधान संस्थान राजमुंद्री, आंध्र प्रदेश। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय बागवानी अनुसंधान संस्थान। तो देखिए ये तो हमें याद ही रहता है, बागवानी अनुसंधान संस्थान बेंगलोर में है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान। देखिए इस हम इसमें हम लॉजिक लगा सकते हैं, कानपुर की दाल बहुत फेमस है, या कानपुर के लोगों को दाल बहुत पसंद है, कानपुर या दाल, तो दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर में है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय मसाला अनुसंधान संस्थान कालीकट केरल। देखिए केरल भी अपने मसालों के लिए जाना जाता है, खासकर काली मिर्च के लिए, तो वहाँ से हम अपने आंसर पहुँच सकते हैं। मसाला अनुसंधान संस्थान कालीकट केरल में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान। तो देखिए मृदा विज्ञान संस्थान भोपाल मध्य प्रदेश में है। देखिए मध्य प्रदेश मैंने आपको पहले ही बताया अपने वन के लिए जाना जाता है। भारत के बावन प्रतिशत वन पूरे मिलाकर मध्य प्रदेश में ही पाए जाते हैं, तो वहाँ से हम लॉजिक लगा सकते हैं। तो वहाँ पर जहाँ पर मृदा अच्छी होगी वहाँ पर ही पेड़ अधिक उगेंगे, तो वहीं से हम लॉजिक लगा सकते हैं। भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान भोपाल प्रदेश में है। अगला प्रश्न देखते हैं, विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान। देखिए इसमें भी हम लॉजिक लगा सकते हैं कि पर्वत, पर्वत हम जानते हैं जो हिमालय का पा हिमालय है, हिमालय का हिमालय हिमालय वो उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर इन सबसे लगता है। तो पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कृषि सबसे ज़्यादा इन राज्यों की तुलना में देखी जाए तो हमें उत्तराखंड में ही देखने को मिलती है, तो हम वहीं पर लगा सकते हैं ध्यान। पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान अल्मोड़ा उत्तराखंड में है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय मक्का अनुसंधान संस्थान। देखिए मक्का अनुसंधान, मक्का लो तोरी लो, इससे आप लगा सकते हो मक्का लो लुधियाना, मक्का लो लुधियाना पंजाब में स्थित है। मक्का अनुसंधान संस्थान लुधियाना पंजाब में है। अगला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्रीय कृषि अर्थशास्त्र नीति अनुसंधान संस्थान। देखिए ये भी अच्छा क्वेश्चन है, इसे हम इसमें हम क्या लॉजिक लगा सकते हैं ज़रा देखना।
जो हमारे जितने भी डिपार्टमेंटल ऑफिस हैं वो सारे हमारे दिल्ली में स्थित हैं। और जैसे नीति N I T I national institution transforming India, इसका भी मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। और जितने भी हमारे मंत्रालय जैसे कृषि मंत्रालय हुआ, विदेश मंत्रालय हुआ, रक्षा मंत्रालय, वो भी दिल्ली में ही स्थित है। तो अर्थशास्त्र के ऊपर जो नीति है वो भी नई दिल्ली में ही स्थापित होगी, तो आप वहाँ से पहुँच सकते हो। कृषि अर्थशास्त्र नीति अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, केंद्रीय सिट्रस अनुसंधान संस्थान। देखिए केंद्रीय सिट्रस खट्टे फलों के लिए अनुसंधान संस्थान नागपुर महाराष्ट्र में। देखिए नागपुर स्पेशली महाराष्ट्र का नागपुर अपने खट्टे फलों के लिए जाना, जैसे कि अंगूर हुआ, टमाटर हुआ, तो हम इस यहाँ से थोड़ा लॉजिक लगा सकते हैं। खट्टे फलों के लिए जो अनुसंधान संस्थान है वो नागपुर महाराष्ट्र में है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय बीज विज्ञान संस्थान। देखिए इसमें हम थोड़ा लॉजिक लगा सकते हैं, जो उत्तर प्रदेश है वो समग्र खाद्य उत्पादन में, समग्र खाद्य उत्पादन में शीर्ष स्थान रखता है, शीर्ष है। जैसे कि आलू हुआ, गन्ना, गन्ने में सर्वाधिक उत्पादक रखता है। इसके अतिरिक्त सब्जी में, सब्जी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश है वर्तमान पश्चिम बंगाल को छोड़कर। तो बीज अनुसंधान, बीज विज्ञान संस्थान उत्तर प्रदेश में ही पाया जाए, क्योंकि यहाँ पर खाद जो सर्वाधिक है, खाद्य उत्पादन समझे खाद्य पदार्थ जो है वो उत्तर प्रदेश में ही अधिक उगते हैं, जिनमें उत्तर प्रदेश शीर्ष स्थान रखता है। तो हम वहाँ से थोड़ा लॉजिक पर पहुँच सकते हैं। ये केंद्रीय बीज विज्ञान संस्थान मऊ उत्तर प्रदेश में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान। तो देखिए भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान हैदराबाद में, तो ये तो हमें सबको याद ही रहता है ऑलमोस्ट। तो ये थे फ्रेंड थोड़े अनुसंधान संस्थान जो सभी एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। पिछली बार अभी लेखपाल का एग्ज़ाम हो तो उसमें भी एक प्रश्न आया था, तो हर बार हमें देखने को मिलते हैं। तो गाइस ये थे, आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करो, शेयर करें। Thank you.